हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Study time में। तो दोस्तों, हमें पता है कि जो jkssb के अपकमिंग एग्ज़ाम्स हैं वो बहुत ही जल्दी अक्टूबर नवंबर महीने में स्टार्ट होने वाले हैं। सबसे जो इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम होने वाले हैं वो vlw के होने वाले हैं। तो हमने ओवरऑल सभी एग्ज़ाम्स के स्पेशली vlw की प्रिपरेशन शुरू कर दी है। आज मैं आपके लिए टॉपिक लेके आया हूँ कि जो भी जनरल अवेयरनेस है, जो भी आपके सिलेबस में है vlw के, उसके रिगार्डिंग जो फर्स्ट टॉपिक है Political Divisions of India, इसके लेके हम डिटेल में वीडियो में पढ़ेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सोशल मीडिया लिंक्स मिल जाएंगे दोस्तों, वहाँ पर जाके हमें ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले पॉलिटिकल मैप आपके सामने मैंने रख दिया है। ये जो मैप है इसमें सारी की सारी पॉलिटिकल डिविजन्स के हिसाब से सारी मैपिंग की गई है। सबसे पहले अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया सेवन्थ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में। छः कंट्रीज़ कौन सी कौन सी हैं? Russia, Canada, China, US, Brazil and Australia. अगर पॉपुलेशन के मामले में बात की जाए तो इंडिया दूसरे नंबर पे आता है, पहले नंबर पे चाइना आता है दोस्तों। लोकेशन की अगर हम बात करें तो एशिया कॉन्टिनेंट के सदर्न पार्ट पे लोकेट हैं हम लोग, मतलब हमारा इंडिया जो एशिया के, एशिया कॉन्टिनेंट के सदर्न पार्ट पे लोकेट है, ठीक है। इंडियन ओशियन के बिल्कुल हेड पे हमारा देश लोकेटेड है। हिमालयास जो हैं वो हमें और सेंट्रल एशिया से, हम लोगों को और सेंट्रल एशिया को डिवाइड करती हैं, सेपरेट करती हैं, ठीक है दोस्तों। बात करें कुछ important statistics of India, latitudinal extent और लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट के हिसाब से दिया है। टोटल एरिया ऑफ जो इंडिया का है वो 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स है। लैंड फ्रंटियर ऑलमोस्ट 15,200 किलोमीटर्स का है। कोस्ट लाइन अगर हम देखें अलोंग the main line तो 6,100 किलोमीटर्स का है दोस्तों। कोस्ट लाइन अगर हम इंक्लूड कर लें अपने आइलैंड ग्रुप्स का भी तो ये 7,154 किलोमीटर्स बन जाता है दोस्तों। आगे हम बात करेंगे कुछ और important statistics about India. East west extent की बात करें अगर हम 2,933 किलोमीटर्स का है, Gujarat to Arunachal Pradesh. North south extent की बात करें अगर हम 3,214 kilometres, that is from J and K to Kanyakumari. Number of states हैं हमारी 29 दोस्तों। यूनियन टेरिटरीज की बात करेंगे तो 9। नेशनल कैपिटल हमारी न्यू दिल्ली है। Southern most tip of the mainland कौन सा है हमारा? कन्याकुमारी। इनमें से क्वेश्चन पूछ सकता दोस्तों आपको। कुछ और इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स हम पढ़ेंगे इंडिया के बारे में। Southern most point of India कौन सा है? 6 degree north Indira point, Andaman and Nicobar islands. Neighbours की बात करें अगर हमारे लैंड के हिसाब से अगर हम अपने कॉमन नेबर्स को देखें तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश। ऑफशोर नेबर्स की अगर हम बात करें तो मालदीव्स एंड श्रीलंका है। हमारे देश की सबसे जो लार्जेस्ट स्टेट है दोस्तों वो राजस्थान है।
सबसे छोटी स्टेट दोस्तों गोवा है। पॉपुलेशन की अगर हम बात करें तो 1.2 billion. Standard meridian of India IST अगर देखा जाए तो 82 degree 5 degree north sorry east. Next हम इसके आगे अगर हम चलें तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो Political Divisions of India के लिहाज से पूछे जा सकते हैं एग्जाम में दोस्तों, तो इनको आप नोट डाउन भी कर सकते हो। इसकी जो पीपीटी फाइल है वो मैं ऑलरेडी अपने व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड कर दी है, वहाँ से जाके आप डाउनलोड करके इसके नोट्स भी बना सकते हो। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।